हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले।
नमस्कार दर्शकों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने प्रोग्राम jyotish gyan में और मैं हूं आपके साथ मोनिका ग्रोवर। हमेशा की तरह आज भी हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं हमारे बेहद खास मेहमान, जी हाँ, the famous palmist, astrologer and vastu expert professor Dharmendra Sharma ji. नमस्कार सर।
नमस्कार।
सर, आप हमेशा हमारे दर्शकों को कुछ ऐसा बताते हैं जो उनके लिए लाभकारी साबित होता है। आपने हमें एकाक्षी नारियल के बारे में बताया, हत्ता जोड़ी के बारे में बताया, इसी तरह से हमने kaudi poojan के बारे में सुना है। kaudi poojan का महात्म्य आज मैं आपसे जानना चाहूंगी।
जी आइए दर्शकों, फिर से एक रोचक सब्जेक्ट आपके लिए हम लेकर के प्रस्तुत हुए हैं। लेकिन अब मुझे ये कहना पड़ता है कि आप हमें फटाफट सब्सक्राइब करें। यूट्यूब पर जो भी हमें देख रहे हैं वो हमें तुरंत सब्सक्राइब करें और हमारे अनेकों कार्यक्रम आप शेयर भी किया करें, ताकि ये ज्ञान की गंगा सब तक पहुँचे। ऐसे गुप्त सब्जेक्ट जो शायद अब तक आपने नहीं सुने थे वो सब तक पहुँचे। जब भी मैं इस प्रकार के सब्जेक्ट आपके लिए लेकर के आता हूँ, पूर्ण तथ्यों के साथ लेकर के आता हूँ। हालांकि कई बार आप स्वयं हमें जब मिलते हैं या आपकी हमसे टेलीफोनिक कोई वार्तालाप होती है, आप कहते हैं सर कई बार तो हम देखते होते हैं बड़ा ऐसे ऐसे सब्जेक्ट हमें देखने को मिलते हैं कि तकिए के नीचे रख लें और भाग्य बदल जाएगा। तो मैंने कहा नहीं भाई, इतना जल्दी कुछ नहीं होता। इसलिए मैं पूर्ण कसौटी पर कस करके जो शास्त्र सम्मत बातें हैं, जो वास्तव में ऑथेंटिसिटी है, उसके साथ में बहुत सारे सब्जेक्ट आपके सामने प्रस्तुत करता हूँ। पहले मैं उनके प्रमाण देता हूँ और फिर उनको प्रस्तुत करता हूँ। आप देखिएगा, बहुत लोग इस विज्ञान के युग में कौड़ी हुआ, हत्ता जोड़ी हुआ, एकाक्षी नारियल हुआ, श्वेतार्क गणपति हुए, इन सबको एक मिथ मानते हैं या कई बार अंधविश्वास मानते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये सब चीज़ें बहुत काम की हैं, लेकिन इनका सही तरीका पता हो। मैंने बहुत अपने एपिसोड में बोला है काले घोड़े की नाल का छल्ला मत पहनो, लेकिन उसका पूरा रीज़न दिया है, समझाया है। अब आपका विश्वास क्यों हट जाता है? आपने काले घोड़े की नाल का छल्ला पहना, फायदा हुआ नहीं, विश्वास हट गया ना आपका, आपका लगा ना कि भाई कुछ नहीं होता इन सब चीज़ों से। तो इसीलिए नहीं होता जब आप उसको सही तरीके का नहीं जानते और उसको करना नहीं जानते। आइए बात को आगे बढ़ाते हैं। कौड़ी के माध्यम के बारे में हम आपको बताते हैं। जग जाहिर है, कण कण में भगवान की प्रस्तुति है, कण कण में भगवान विद्यमान है, कंकर कंकर में शंकर विद्यमान है। ये आप जानते ही हैं। भारतवर्ष भगवती के शक्तिपीठों से एक तरह से उनके आंचल से परिपूर्ण है और भारतवर्ष में किस प्रकार के विभिन्न प्रकार के धार्मिक मठ हैं, धार्मिक संस्थान हैं। भारतवर्ष एक धार्मिक पृष्ठभूमि रही है पूरे विश्व के लिए, ये आप जानते ही हैं। भारतवर्ष को धार्मिक नगरी भी कहा जाता है, विशेष प्रकार की सिद्धियों का देश रहा है, है ना। आपने देखा ना, फ्रांस से आने वाले कीरों ने भी यहीं से बहुत सारा ज्ञान प्राप्त किया। भारत से ही ज्ञान यूनान पहुंचा और यूनान से पूरे विश्व में बहुत सारी चीज़ें फैली। खैर, ये तो आप सब बातें जानते ही हैं। कौड़ी, कौड़ी अपना एक विशेष प्रकार का स्थान रखती है। कौड़ी क्या होती है आप ये देखिए, इस प्रकार से कौड़ी होती है। और दूसरी बात, 160 प्रकार की किस्म कौड़ी की पाई जाती है। पीली कौड़ी भी होती है, सफ़ेद कौड़ी भी होती है, बड़ी कौड़ी भी होती है, छोटी कौड़ी भी होती है। अनेकों प्रकार की किस्म कौड़ियों की पाई जाती है। कौड़ी अपने आप में बहुत ज़्यादा शुभ और बहुत ज़्यादा अपने आप में सात्विक मानी जाती है। लक्ष्मी और कौड़ी दोनों का पूजन कहीं-कहीं घरानों में बहुत अच्छे से किया जाता है और ये भी निश्चित है, ये भी आप जानते ही हैं, लक्ष्मी और कौड़ी के बहुत सारे अवशेष सिंधु में प्राप्त हुए, बहुत सारी चीज़ें वहाँ से प्राप्त हुई। और आपको इसके बारे में मैं थोड़ा बताता हूँ। हमारे देश में पेड़ों की, पौधों की, पशुओं की, पक्षियों की, हवा की, पानी की, चांद की, सितारों की विशेष तरह से पूजा करते आए हैं। उसी में कौड़ी की भी पूजन विशेष प्रकार से किया जाता है। लोक मान्यता है कि कौड़ी एक स्नेहमयी माँ के रूप में अपने धारणकर्ता को सदैव कौड़ी बुरी नज़र से व संकटों से बचाने का कार्य करती है। नए खरीदे वाहनों पर कौड़ी बांधी जाती है और जब नए मकान बनते हैं उनमें भी कौड़ी को दरवाजे पर लटकाया जाता है, शुभ माना जाता है। कौड़ी सुख और सर्जन का भी प्रतीक है। यही कारण है कि विवाह के समय वर वधू के हाथ में जो कंकण बांधे जाते हैं उनमें कौड़ी अवश्य पिरोई जाती है। लक्ष्मी और कौड़ी दोनों माँ जाई सगी बहनें मानी जाती हैं। और एक बात आपको बताएं, यूनान की देवी वीनस की प्रसन्नता के लिए लोग उस पर कौड़ियों की भेंट सैकड़ों वर्षों से चढ़ाते आ रहे हैं। वेस्ट इंडीज में एक चर्च बनाया गया, सस्ते का जमाना था, जब मजदूरी का हिसाब किया तो कुल 360 लाख कौड़ियां चुकाई गई थी। एक चीज और आप ध्यान से सुने, महाराष्ट्र में तुलजा भवानी का पुजारी अपने गले में कोड़ियों की माला अवश्य पहनता है। बंगाल में लक्ष्मी का श्रृंगार कोड़ियों से किया जाता है। ये मैंने आपको तथ्य दिए और ये तथ्य कहीं भी झूठे नहीं हैं, इनको आप देख सकते हैं। आंध्र प्रदेश में और महाराष्ट्र के कुछ इलाकों में जब बेटी का विवाह किया जाता है और बेटी को जो संदूक दिया जाता है उसमें कोड़ी रखी जाती है। क्यों? विश्वास के माँ की तरह मेरी बच्ची की देखभाल करे, ससुराल में ये सुख से रहे, इसको कोई भी बुरी नज़र ना सताए। बच्चे, आपने देखा होगा देसी भाषा में उसको तगड़ी कहा जाता है, बच्चे के पेट के पास जो काला डोरा बांधा जाता है, इस डोरे से बच्चे का डाइजेशन अच्छा होता है। आप ये भी जान लीजिएगा, इन सब पीछे की बातों के पीछे अंधविश्वास नहीं है। और उसमें भी कोड़ी बांधी जाती है, वो कोड़ी भी बच्चे के लिए शुभ होती है, नज़र से बचाती है। काला धागा पेट के संस्थान को अच्छा रखता है और नज़र से भी बच्चे को बता बचाता है। बहुत जगह छोटे बच्चों के गलों में भी चांद सितारे और उसके साथ छोटी कोड़ी लटकाई जाती है। पशुओं को स्वस्थ बनाने हेतु भी पशुओं के गले में आपने देखा होगा कोड़ी उनको पशुओं को पहनाई जाती थी। अब भी बहुत जगह ऐसी परंपरा है और ये वास्तविकता भी है, शुभता भी है। वर वधू की शादी होती है तो जो हाथ पे कंगना बनता है उसमें भी कोड़ी बंधी होती है, आप ध्यान से देखना कभी। तो ये सब कई बार हमें लगता है कि वाह ऐसा क्यों होता है, कोड़ी अपने आप में शुभ मानी जाती है। मैंने बताया 160 प्रकार की कोड़ी होती है। अब इसका और विस्तार सुनिए। आप कहीं सड़क पर चले जा रहे हैं, रास्ते में सुंदर सी कोड़ी पड़ी मिल जाए, भाग्य से मिलती है, उठाएं, साफ करके कपड़ा आदि से मस्तक पे लगा करके अपनी जेब में रख लीजिएगा। घर आकर के शुद्ध जल से धो करके हमेशा के लिए उसे धूप दीप देते रहें, बहुत अच्छा लाभ प्रदान करेगी, लक्ष्मी के मानिंद होती है। दूसरी बात, अगर आप किसी कार्य के लिए निकले हैं और आपको कौड़ी मिल जाए सीधी पड़ी हुई, तो वो भी शुभ होता है, काम बनता है। कौड़ी कटी हो, कौड़ी टूटी हो, कौड़ी फूटी हो, वो शुभ नहीं होती है। कहीं से कीड़े की खाई हुई हो, वो शुभ नहीं होती है। उस कौड़ी को नहीं रखना चाहिए, जल प्रवाह कर देना चाहिए। अब इसका एक चमत्कारिक उपाय और सुनिए। सात कौड़ी ले लें, सात कौड़ियों में थोड़ा सा कमलगट्टा रख लें, सात कौड़ी लें, उसमें थोड़ा सा कमलगट्टा रखें, कमलगट्टे के दाने आते हैं काले रंग के, थोड़ा सा कमलगट्टा रखें, सफ़ेद चंदन थोड़ा सा रख दें और थोड़ा सा कहीं से मिल जाए आमा हल्दी रख दें, काली हल्दी आमा हल्दी उसमें रख दें और एक गुलाब का पुष्प उसमें रख दें।
पोटली सी बना लें, धूप दीप दे करके, नक्षत्र हो रवि पुष्य नक्षत्र या गुरु पुष्य नक्षत्र, नहीं तो फिर आप जैसे बसंत पंचमी हो, अक्षय तृतीया हो, अमृत सिद्धि योग हो, कोई ऐसे शुभ योग में, या पूर्णा तिथि हो। पूर्णा तिथि किस दिन आती है मेरे दर्शकों? पूर्णा तिथि उस दिन आती है जिस दिन पंचमी हो, दशमी हो और पंद्रह की तिथि पूर्णिमा हो, दिन गुरुवार का हो। अगर गुरुवार का दिन हो, पंचमी आ जाए, दसवीं आ जाए और पूर्णिमा आ जाए, दिन गुरुवार का हो, that is पूर्णा तिथि। इस पूर्णा तिथि में भी काम पूर्ण होते हैं। ऐसी तिथि में भी आप ये पोटली बनाएं और घर में धूप दीप दें, उसको कोड़ी को अपने लोकर गल्ला तिजोरी में रख लीजिएगा, धन भरेगा। अब अपने आप तो धन ऊपर से गिरेगा नहीं, आपका भाग्य अच्छा होगा, आपके जो कामों में विघ्न आ रहे हैं वो दूर होगा और आपको कार्य सिद्धि प्राप्त होती रहेगी। अपने पूजा घर में भी एक कोड़ी साफ धो करके रख सकते हैं, वो भी आपके अच्छी रहेगी। जिस वाहन का बार बार एक्सीडेंट होता है उस वाहन में भी आप कम से कम पांच कोड़ी कहीं भी थोड़ा सा कपड़े में बांध करके कहीं एक तरफ रख सकते हैं, या एक सिंगल कोड़ी लटकाई जा सकती है। दिन ध्यान रखें सोमवार का हो या शुक्रवार का हो। जिस भवन को बार बार नज़र लगती हो, भवन का काम बीच में बार बार अटक जाता हो, तो वहाँ पर भी पोटली में सात कोड़ी बांध करके अपने दरवाजे की मुख्य दहलीज के ऊपर लाल कपड़े में बांध करके लटका सकते हैं। शुभता का संदेश मिलेगा, कार्य निर्विघ्न पूर्ण हो जाएगा। तो आप ये ध्यान रखें। कोड़ी के और भी विशेष प्रकार के माध्यम होते हैं और भी विशेष प्रकार के पूजन होते हैं। आप यूं ही यूट्यूब पर हमें देखें और भी हमारी बहुत सारी बातें, बहुत सारे तथ्यों को आप लोग जानने का प्रयास करें और हम आपको बताने का हमेशा इस प्रकार की रोचक जानकारी से देने से हम कभी भी आपसे पीछे नहीं हटेंगे। लेकिन हाँ, हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें, हमें शेयर करना ना भूलें। जी।
तो दर्शकों, आज आपने एक बहुत ही भिन्न एवं रोचक विषय के बारे में जाना। आज आपने कौड़ी पूजन के महात्म्य को समझा। ऐसी ही और महत्वपूर्ण, रोचक, रहस्यपूर्ण जानकारियां प्राप्त करने के लिए आप जानते हैं आपको करना क्या है। यूट्यूब पर सबसे पहले हमें सब्सक्राइब करना है ताकि हमारी वीडियोस पहुंचे आप तक सबसे पहले। और फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलिएगा, क्योंकि इसी तरह से फेसबुक पेज के माध्यम से भी आप तक रोजाना नई नई जानकारियां पहुंचती हैं जो आप लोगों के काम आती हैं। बाकी sharma ji का मार्गदर्शन प्राप्त करना चाहते हैं तो उसके लिए नंबर्स आपके सामने हैं। नंबर्स पर आप सुबह 10 से शाम 6 बजे के बीच में कांटेक्ट कर लीजिएगा। मुलाकात करना चाहते हैं sharma ji से तो पर्सनल अपॉइंटमेंट ले लें, या फिर आप कहीं दूर दराज रहते हैं, मुलाकात नहीं कर पा रहे हैं तो ऐसे में आप कॉल अपॉइंटमेंट ले लीजिएगा। अब चलने की दीजिए इजाजत, नमस्कार।
ऑर्डर्स मेरे पास लगभग ना के बराबर थे। मेरी फैक्ट्री लग रहा था कि शायद मुझे बंद करनी पड़ेगी, कोई दूसरा बिजनेस करना पड़ेगा। मैंने नाम बहुत कमा लिया, लेकिन पैसा मेरे पास बिल्कुल नहीं।
टीवी में एक छोटा सा मंत्र, अभी तंत्र मंत्र की बात हो रही थी, तांत्रिक मंत्र रहा होगा, मैं इतना अनुभवी नहीं हूँ, मैं इतना ज्ञानी नहीं हूँ। मैंने उस मंत्र को पढ़ा, रविवार के दिन उन्होंने पढ़ने के लिए बताया था। मैंने मंत्र पढ़ा, भंवर वीर भंवर वीर तू चेला मेरा, खोल दुकान कहा कर मेरा। मैंने उन दानों को बिखेरा और आप यकीन नहीं मानेंगे, मैंने दोपहर के समय में ही मेरे पास फ़ोन आने लगे, ऑर्डर्स ऑर्डर्स। आज की तारीख में मैं इतना परेशान हूँ, इतने ऑर्डर्स हैं मेरे पास, लेकिन आज भी मैं परेशान हूँ क्योंकि मैं उन ऑर्डर्स को एग्जीक्यूट नहीं कर सकता। अभी भी मुझे आपकी ही शरण चाहिए। ऑर्डर्स मेरे पास बहुत हैं।
हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।